हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इससे अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। अब वैंशी जिसने एलिवेटर से नीचे आना होता है, बट वो यही अंदाजे लगा रही होती है कि वो लोग इस टाइम पर ऊपर आने वाले होंगे, क्योंकि उनकी शिफ्ट इस टाइम से स्टार्ट हो रही थी। वो भी ऊपर वाली जो पिक्स बनाई थी उसी से उसे पता था। अब उसे ये भी पता होता है कि एक ऊपर का बटन दबाता और एक लिफ्ट का नीचे का बटन दबाता है, तो दोनों लिफ्ट जो है वो साथ में आएंगी। अब मुझे कुछ ऐसा करना है कि मेरी वाली लिफ्ट आने में थोड़ी लेट हो जाए और मैं उनके सामने ना आ पाऊँ। और सच में उसकी ट्रिक काम कर जाती और उसकी वाली लिफ्ट उनकी लिफ्ट के आने के बाद आती है। वो लोग अंदर लिफ्ट में चले जाते हैं और ये लिफ्ट से बाहर आती है दूसरी वाली से। अब ये जिस जगह पर पहुंचती है वहीं पर उसने आना होता। अब इसे वो वाला फ्लावर भी नजर आ जाता है जो इसने अपनी सिस्टर की पिक्स में से देखा था। अब उसे देखकर ढूंढने लगती है कि यहाँ पर कोई तो एविडेंस होना चाहिए, पर उसे कुछ भी नहीं मिल पा रहा होता। वैसे देखती है कि साइड में वही मास्क वाला लड़का गुजर कर जा रहा होता है, तो इसे देखा देखा लग रहा होता है। इसी वजह से उसका पीछा करते हुए उसके पीछे जब पहुंचती है तो वो भी इसको खींच कर अपनी तरफ कर लेता और इसके मुंह पर भी हाथ रख देता ताकि वो चीख वगैरह ना मारे और कोई भी इस तरफ ना आ जाए। और इसी को सब लोग ढूंढ रहे होते हैं क्योंकि इसके पास वॉकी टॉकी होता है जिसमें वो लोग इसे ढूंढने का बोल रहे होते हैं। और ये इसने उसी पर्सन से चुराया था जिसको बेहोश कर कर आया हुआ था। अब लाइटर जलाकर अपना फेस दिखाता और उसको साइन लैंग्वेज में समझाता है कि तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए, अगर मैं यहाँ पर फंसूंगा तो अकेला फंसूंगा, तुम्हें नहीं अपने साथ फंसाना चाहता। तो वो कहती है कि नहीं, तुम मेरे साथ चलोगे, अगर तुम अकेले रहोगे तो जल्दी पकड़े जाओगे। तो वो भी इसकी बात मान लेता और दोनों डांस करने के लिए सब लोगों के दरमियान आ जाते हैं। और वहीं से वो लोग ढूंढते हुए गुजरे होते हैं कि ब्लैक कलर के कपड़े पहने होंगे और मास्क लगाया होगा, वो पर्सन कहाँ है। अब उन लोगों को ये नजर तो आ जाते हैं, पर कहने लगते हैं कि इसने तो फुल सूट पहना हुआ है तो ये नहीं हो सकता, कोई किसी और को ढूंढना होगा। अब यहाँ से तो बच जाते हैं, पर इतने टाइम में वो पर्सन भी आ जाता है जिसका ब्लेजर इन लोगों ने चुराया हुआ था। वो अपनी गर्लफ्रेंड को आकर बताता है और वो भी जैसे ही जीचिंग को देखती है तो फौरन से पहचान जाती है कि ये तो तुम्हारा है ना। अब इन लोगों ने भी ये बात सुन ली थी और वो लड़का इसकी तरफ आने लगता है तो ये उसे मारने के बाद वहाँ से भागने लगता है। उसके ऑटो वाले भी इनके पीछे लग जाते हैं और ये तो भाग आकर उसे बाहर तक ले आई थी और वो पर्सन भी इसका ऑलरेडी बाहर वेट कर रहा होता तो जल्दी से उसकी कार में बैठ जाती और डिक्की भी ओपन होती है तो वो उसकी डिक्की में बैठ जाता है और कहती है कि कार जल्दी चलाओ, मुझे जल्दी है। अब उसके घर के पास तो उस पर्सन ने इसको कार से उतार दिया था और ये भी डिक्की से बाहर निकल आया था। उनके जाने के बाद ये इसके पास आता है। इसके पाँव पर चोट लगी हुई थी, इसलिए उसको उठाकर एक जगह पे बिठाता और पाँव पर पट्टी लगाने लगता है। तो ये सोचने लगती है कि इसको मेरा इतना कैसे पता, अभी तक इसने जीचिंग को मास्क में पहचाना ही नहीं था, इसी वजह से इसे पता ही नहीं होता है कि ये जीचिंग है कोई और नहीं। और ये तो उससे काफी इंप्रेस होती है और वो भी वहाँ से चला जाता है इसको घर जाने का बोलकर। पर जैसे ही वो जाते तो इसको उसका गिरा हुआ पेंडेंट मिलता है, उसको उठाकर देखने लगती है तो उसमें उसकी और उसके डैड की पिक होती है, पर इसके छोटे होने की पिक होती है, इसी वजह से वो अभी भी जीचिंग को पहचान नहीं पाती। जीचिंग भी वापस आकर रन के पास आता है और रन भी उसकी चोट को देख रहा होता है क्योंकि वहाँ पर उसे वंशी को बचाते हुए चोट भी लग गई थी। अब ये देखकर वो कहने लगता है कि तुम डॉक्यूमेंट्स तो लेकर नहीं आए पर चोट जरूर लेकर आ गए हो। पर वैसे ही जीचिंग अपना नेकलेस ढूंढने लगता है कि मेरा नेकलेस कहाँ है, तो कहता है कि तुम्हारा पेंडेंट गुम गया। जैसे ही जीचिंग उठने लगता है तो वो उसे मना कर देता है कि तुम्हें रेस्ट करनी चाहिए, मैं ढूंढ कर लेकर आता हूँ। ये कहकर वहाँ से ढूंढने के लिए चला गया था। और यहाँ वंशी जो वापस आकर इस नेकलेस को लेकर रिसर्च कर रही होती है और उसे पता लग जाता है कि ये जो पिक में एक पर्सन है वो यू वांगचिन है जिस पर फ्रॉड का इल्जाम लगाया गया था। और इसका मतलब जो साथ वाला था और जो मुझे मिलता है फिश वो उनका बेटा यूजी है, मीन्स के यूजी चिंग जिसने अपना नेम शोजी चिंग बताया हुआ था, इसी वजह से वो अभी भी नहीं पहचान पाती।
और दोनों को अलग पर्सन समझ रही होती है, बल्कि उसके माइंड में तो जीचिंग आता भी नहीं है। अब तो बस उसे उसी मास्क वाले यूजी से मिलना था और बार में पहुंच जाती है मिलने के लिए, जहाँ पर जीचिंग भी होता है। और जीचिंग जब इसके पास आता तो वो तो इससे साफ मना कर देती है हेल्प से और वहाँ से जाने लगती है। कुछ टाइम खड़े होकर जीचिंग उसे देखने लगता है, पर वो जब मुड़कर उसे देखती भी नहीं है तो ये तो वहाँ से चला जाता है। पर उसके जाने के बाद ही उसे देख रही होती है जाते हुए और उसके साथ गुजारे हुए हर एक मोमेंट को याद कर रही होती है कि हम दोनों एक दूसरे को कितना सपोर्ट किया करते थे, बट अब दोनों के रास्ते अलग हो चुके थे। और ये भी डायरेक्ट वेटर के पास जाती और उससे पूछना चाहती थी कि ये लड़का कौन है जो पिक में है। अब जहाँ पर बैठकर यूजी का वेट कर रही होती है, जैसे यूजी आता तो उसे देखकर खड़ी हो गई थी और उसको उसके नेम से बुलाती है और साथ में उसका पेंडेंट भी उसे देते हुए बताती है कि जब मुझे ये मिला तो मैंने इसके बारे में थोड़ी research की और मुझे पता लगा कि तुम्हारे डैड को फ्रॉड के केस में फंसाया गया था और इसी वजह से तुम पता करना चाहते हो कि जी ने तुम्हारे डैड की कंपनी के साथ क्या किया, तो तुम्हें एविडेंस चाहिए ना। तो वो भी उसे कहती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी, इसमें मेरा काम भी हो जाएगा और तुम्हारा काम भी हो जाएगा। अपने मोबाइल से वही पेंटिंग की पिक दिखाते हुए कहने लगते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि इसमें कोई ना कोई तो एविडेंस छुपाया हुआ है। और एक लिपस्टिक भी निकाल कर दिखाती है कि ये लास्ट टाइम मेरी सिस्टर के पास थी जब उनका एक्सीडेंट हुआ था और ये ऊपर से यूज भी हुई थी। ऐसा लगता है कि उन्होंने इस पेंटिंग को काटा होगा और बाद में उसी जगह पर लिपस्टिक लगा दी होगी उस जगह को छुपाने के लिए, और वहाँ पर कोई ना कोई तो एविडेंस होगा, तो तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी, हमें एक दफा और वहाँ पर जाना चाहिए। ये कहते हुए अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाती है तो वो भी इसकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है। अब दोनों वापस उसी जगह पर पहुंच जाते हैं और पेंटिंग के पास ढूंढने लगते हैं कि यहाँ पर कोई ना कोई तो कट होगा और फाइनली इन्हें एक कट मिल भी जाता है। जीचिंगी उस कट को वापस से खोलकर उसमें से मोबाइल निकालता है जो वैन ने रखा था। अब ऐसे ही कैमरास बंद होने की वजह से सिक्योरिटी वाले इसी तरफ आते हैं तो एक को तो वो पकड़ कर मार गिराता है, पर दूसरे वाला वैंशी को इंजेक्शन कुछ लगा देता है। अब इसी के बाद वो उसे मारकर वैंशी को लेकर वहाँ से भागने लगता है, पर आगे इनके पास कोई भी रास्ता नहीं होता कूदने के अलावा, तो ये दोनों कूद कर कार में गिर जाते हैं जो रैन ही लेकर जा रहा था। पर आहिस्ता आहिस्ता वैंशी की तबीयत खराब हो रही होती है क्योंकि उसे थोड़ी थोड़ी नींद आ रही थी, वो बेहोश जैसी हो रही थी, पर जीचिंग ने उसे संभाला हुआ था। अब लिंगन दिखाया जाता है जो उसी पेंटिंग को देख रहा होता है और उसको आकर बताया जाता है कि एक लड़की वैंशी थी और साथ में जो लड़का था वो कोई और नहीं था बल्कि हमारे बार के साथ वाला जो जगह है ना वो उसी का ऑनर था और उसका नेम यू जीचिंग है। ये सुनते उसे पता लग जाता है कि यू जीचिंग अपने डैड के लिए उसका साथ दे रहा है। वैंशी जो मोबाइल ऑन करती है तो उसमें जो भी फाइल्स होती है वो सब वांगचिंग कंपनी के रिलेटेड होती है, मतलब कि जीचिंग के डैड के रिलेटेड। तो वो उसे कहती है कि मेरे पास ये वाली फाइल्स तो हैं, पर उससे पहले मैं इन फाइल्स का यूज करना चाहती हूँ ताकि वो सच बोल दें और मैं उनकी सच्चाई सबके सामने ले आऊँ। वो उसकी ये बात सुनकर उसे देखने लगता है और रैन वैसे आगे से उन्हें बोलकर बताता है कि अब तुम लोगों को यहीं पर उतर जाना चाहिए और अपने आप को छुपा लेना चाहिए, आगे जाकर मैं उन लोगों को संभाल लूंगा, क्योंकि उसे पता था कि आगे वो लोग उन्हीं का वेट कर रहे हैं। अब ये वैंशी के साथ उतर तो जाता है पर वैंशी की अभी भी हालत काफी खराब होती है और यहाँ लिंगवन की कार को रोक लिया जाता है और चेक करने लगते हैं कि कार के पीछे वो दोनों बैठे हुए थे पर वहाँ पर तो कोई भी नहीं होता और लिंगवन भी उनके सामने बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस से खड़ा होता है और लिंगवन को भी अपने मोबाइल की ऑन होने का पता लग जाता है और उसको लोकेशन भी शो होने लगती है, इसीलिए उसी जो लोकेशन पर पहुंच जाता है पर लोकेशन उसको सामने की तरफ नजर आती है पर सामने तो कोई रास्ता ही नहीं होता। और जैसे नीचे देखता है तो उसे वहाँ पर वैंशी और वैंशी के साथ मास्क वाला लड़का नजर आ जाता है, जिसे देखकर वो बस स्माइल कर रहा होता है और वैंशी तो जीचिंग के सामने बेहोश हो जाती है तो वो तो उसे पकड़ लेता है पर अभी भी थोड़ी सी होश में होती है, इसी वजह से उसका मास्क उतार कर देखना चाह रही होती है कि ये लड़का कौन है, पर जैसे उसका मास्क उतार पाती है वैसे ही बेहोश हो जाती है और देख नहीं पाती।
और ये भी अपने मास्क को वापस से नहीं पहनता। लिंगयन ने तो उसे देख लिया था ऊपर से और उसे याद आ रहा होता है कि किस तरह तीन साल पहले वो उसे डिच करके चला गया था इसी लड़की के लिए। और उसे ये भी पता लग जाता है कि वो Xu Zhe Qing नहीं है बल्कि यू जीचिंग है। और जीचिंग भी उसको अपने साथ अपने बार में ले आता है, वहाँ पर लाकर उसे लिटा दिया था और पूछने लगता है कि अभी तक रन नहीं आया, तो वो बताता है कि नहीं रन तो नहीं आया अभी तक। वैसे उसे अननोन नंबर से कॉल आ रही होती है, ये देखकर उस वेटर को वहाँ से भेज देता और उसे कॉल पर बताया जा रहा होता है कि बॉस तुमसे मिलने के लिए तैयार है। तो वह कहता है कि मुझे जो चाहिए था वो मुझे मिल गया है, तो मैं उनसे अब नहीं मिलना चाहता। पर वो कहते हैं कि तुम्हें मिलना होगा तभी तो हम मसले का हल निकाल पाएंगे। ये कहकर कॉल कट कर देता और इधर शॉफी दिखाई जाती है जो सोने की तैयारी में होती और वैसे ही डोर नॉक हो रहा होता वो तो काफी ज्यादा डर जाती, इसलिए उसे नाइफ भी पकड़ ली थी और जैसे ही डोर ओपन करके मारने वाली होती है पर वो तो रन होता है जिसकी थोड़ी हालत खराब थी। अब ये भी उसे पकड़ कर वहीं पर बैठ जाती है और वो उसे हेल्प करने को बोल रहा था। और जीचिंग दिखाया जाता है जो लिंगवन के लिए चॉकलेट्स लेकर आता है और चॉकलेट वाला बॉक्स उसे नहीं दे रहा होता और बताने लगता है कि वेन हाउ वाला मोबाइल मिल गया है तो क्या अब मैं इस काम को एंड कर सकता हूँ। तो वह कहता है कि ना ना, और उसके सामने भी उसकी हकीकत ले आता है कि तुम तो मेरा यूज कर रहे थे, तुमने मुझे अपना फ्रेंड इसीलिए बनाया क्योंकि जी कंपनी के बारे में तुम निकलवाना चाहते थे कि तुम्हारे डैड ने फ्रॉड किया या नहीं किया और उनके मरने की वजह क्या थी। मैं तो बल्कि ये सामने वाली जो बिल्डिंग है ना वो तुम्हें देने वाला था, पर लगता है कि तुम्हें नहीं चाहिए। तो वह कहता है कि मेरी इन चीजों में जरा भी इंटरेस्ट नहीं है। उसे कहता है कि हमें पहले वाली बातें भूल जानी चाहिए ना। ये सुनते ही जीचिंग को तो गुस्सा आ जाता है और उसे मारने लग जाता है कि पहले वाली बात कैसे भूल सकते हैं, क्या तुम सब कुछ भूल चुके हो जो तुमने किया है। इसी वजह से दोनों में काफी बहस वगैरह होती है और जीचिंग तो वहाँ से जाने लगता है, पर वो जीचिंग को रोकते हुए पूछता है कि तुम मेरे लिए चॉकलेट्स कहाँ से लेकर आते थे, क्या तुम बता सकते हो। पर वो तो इसकी बात का आंसर नहीं देता, वहाँ चला जाता और खुद से कहने लगता है कि अब मुझे लगता है कि मुझे अपने लिए चॉकलेट्स खुद लेकर आनी होंगी। और वैसे दिखा जाता है कि वैंशी को जब होश आती है तो उसके सामने मास्क वाला लड़का बैठा हुआ तो उसे देखते साथ ही फौरन से उसे हग कर लेती है और उसने भी इसको हग किया हुआ था। फिर वो उससे मोबाइल के बारे में बात करने लगता है कि हमें मोबाइल लेने के लिए जाना चाहिए। तो वह कहती है कि चलो ठीक है हम चलते हैं और उसके साथ जाने लगती है। अब कार में तो उसके साथ बैठी होती और उसके साथ एक जगह पर भी आ जाती। जब उसका ध्यान दूसरी तरफ होता है तो वहाँ से भाग कर जाने लगती है क्योंकि उसे शक होता है कि ये मास्क वाला लड़का वो नहीं है जिसे वो जानती है और वो भी इसको भागते हुए देखकर इसके पीछे पीछे भागने लगता है। वो बिल्डिंग पर बस ऊपर से ऊपर ही जाई जा रही होती है। अब जीचिंग को भी पता लग चुका था कि वैंशी को वहाँ से लेकर जाया गया है, इसीलिए वो भी इसको ढूंढने के लिए आ रहा था। और यहाँ जब वैंशी लास्ट फ्लोर पर पहुंच जाती तो वो भी इसके पीछे पहुंचकर अपना मास्क उतार देता क्योंकि वो लड़का कोई और नहीं था बल्कि लिंगव्यन था। वो तो उससे एविडेंस लेना चाहता था और मोबाइल लेकर सब कुछ खत्म करना चाहता था। तो कहने लगता है कि क्या तुम मुझसे बात करने के लिए यहाँ तक मुझे लेकर आई? तो वह कहती है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं, मुझे पता लग गया था कि तुम वो लड़के नहीं हो जिसके साथ मैंने मिलकर काम किया था। वो कहता है कि कैसे? तो वो बताती है कि पहले तो जब मैंने तुम्हें हग किया तो वो कभी भी मुझे हग बैक नहीं करता था। वो कहने लगता है कि तुम तो बड़ी चालाक हो, मैंने तो तुम्हारे लिए साइन लैंग्वेज भी सीख ली थी ताकि तुमसे उसी तरह बात करूं। ये कहने के बाद उसकी तरफ भागते हुए आता है कि मैं तुम्हें धक्का देकर ही मार दूंगा, पर वो तो साइड पर हट जाती और यही खुद ही गिरने वाला होता तो जल्दी से उसका हाथ पकड़ लेती है। लिंगयन तो बस उसे देख रहा होता और उसे देखते देखते उसे वैन हो याद आ रही होती है कि वैन हो भी बिल्कुल इसके जैसी थी। उसने आकर मुझे फाइल दिखाते हुए बोला था कि देखो जे कंपनी के साथ वांगशिंग कंपनी के कुछ ज्यादा ही पैसे ट्रांसफर हो रहे हैं। ये बात सुनते उसने तो फाइल पकड़ कर साइड में रख दी थी और दूसरी तरफ फेस कर लेता है। तो वो कहने लगती है कि मैं तुम्हारा साथ देना चाहती हूँ, तुम्हारे डैड ने जो कुछ भी किया मुझे नहीं पता, पर फिर भी जो होगा मैं उस चीज का सामना करूंगी। ये कहकर उसे हक करके रखती है और उसकी बातों को याद करते हुए कहने लगता है कि तुम दोनों बहनें बिल्कुल एक जैसी हो, बहुत ही ज्यादा रहम दिल हो। और फिर वैंशी से कहने लगता है कि तुम मेरा हाथ छोड़ दो वरना तुम भी मेरे साथ नीचे गिर जाओगे, पर वो तो उसका हाथ छोड़ने को तैयार ही नहीं होती और सीरी को बुलाकर कहती है कि जीचिंग को कॉल करो। जैसे सीरी की कॉल जीचिंग को जाती है तो पास से रिंगटोन आती है और वैसे जीचिंग आकर लिंगवन का हाथ पकड़ लेता है। अब दोनों मिलकर उसे फाइनली ऊपर ले आए थे और ये दोनों भी वापस घर पर आ जाते हो। घर पर आने के बाद जीचिंग वैंशी को पानी देने लगता है, पर वो तो पानी पीने को भी तैयार नहीं होती क्योंकि उसे जीचिंग पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है। उसने उसे झूठ क्यों बोला, अगर वही वो मास्क वाला लड़का था तो उसे बता देना चाहिए था ना, वो इसका यूज क्यों कर रहा था। अब वो भी पानी पीने के बाद उसको सारी बात बताता है कि मेरे डैड ने फ्रॉड नहीं किया था बल्कि उन्हें फंसाया जा रहा था और जब मेरे डैड की डेथ होगी मैं बहुत ही ज्यादा रोया था। मेरे डैड के पास अब कुछ भी नहीं रह गया था, जो भी उनकी चीजें वगैरह थी वो सब इन्वेस्टर के पास चली गई थी। अब मेरे पास एक ही रास्ता रह गया था क्योंकि मेरे ऊपर कर्ज भी था कि मैं अब्रॉड चला जाऊं और सिक्योरिटी वगैरह का काम कर लूं, इसलिए मैं जॉब के लिए पहुंच भी गया। वहां पर जाकर मैंने पूछा क्या यहाँ पर कोई जॉब है, तो मुझे जो सबसे पहले वाला मिशन मिला था वो उसी जगह पर मिला था जहाँ पर मैं तुमसे मिला था। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।